दिल्ली NCR में बारिश तो पहाड़ों में बर्फ बारी ने ठिटूरन वाली सर्दी के आगमन का संकेत दे दिया है बीती रात दिल्ली NCR में हुई बारिश से बले ही AQI का स्तर कम नहीं हुआ हो लेकिन एक बात तो तैह है कि आने वाले दिनों में सर्दियां और जादा बढ़ जाएगी अगर मौसम के ताज़ा अपडेट की बात करें तो आज भी उतराखंड की हरसिल गाटी का मुखवा गाव बर्फ की चादर से ढखा रहा इसके अलाबा पदरिनात में भी आज बर्फ बारी हुई वही राज़दानी दिनली में कई इलाकों में हलकी धूप निकल गई है पता दें कि हिमाचल परदेश के पहाडी इलाकों में भी बर्फ बारी हुई है उधर पंजाब हरियाने के कुछ हिस्सों में भी बारिश दर्च की गई मौसम की माने तो अगले 24 घंटों के दोरान जम्मू कश्मीर, उधराखंड और हिमाचल परदेश के पहारी इलाकों में हलकी से भारी बर्फ बारी होगी इससे तापमान गिरेगा जिससे ठिटूरन वाली सर्दी की शुरुवात हो जाएगी वही चकरवात जवाद कमजोर होकर धीरे धीरे पश्चिम बंगाल तट की और उत्तर एवं उत्तर पूर्व की और बढ़ेगा इससे उत्तर और दक्षिन परगना, कोलकाता हावडा और पूर्व और पश्चिम मेदी नीपूर जिलों में हलकी से मंध्यम बारिश शुरू हो गई है दक्षिन बंगाल के विबिन हिस्सों में भी बारिश का पुर्वनुमार है इसे देखते वे प्रशासन ने परियाटकों से तठीय शेतर में नहीं जाने की सलादी है विर्व बोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीम झाल झाल झाल